कि इदर आओ हमरी भाई को कैसे मारा पूरा पेड़ चला के मार दिया उसी में मर गिया लेकिन आप निश्चिंत मत रहिएगा हर बार इस्टाइल बदल के मारता है हो सकता है आपके लिए दूसरा इस्टाइल सोचा हो मेहनात चला महा भटों को लेकर हनमान जी आते देखे अत सबसे है नत्वा पहले ही कूझ भाग लिया उसका रथ खंड़ कंड़ हो गया मेहनात माया करकी आकास में चला गया हनमान जी देखे आकास में चला गया बोला अबी नीचे बुलावते निरुकतू उसके साथ महाभट थे कौन था महाभट है हनमान जी जानते का कि यह उन लोगों के साथ पानर देखें आप लोग बानर के सरीर में कितने बड़े बाल होते हैं इतने बड़े-बड़े हनमान जी के शरीर में जितने बाल थे सभी बालों को सुई के समान नुकीला बना लिए i पाल सुवा बन गए हो सुई जैसे नुकीले जो उसके बाद जो महाभट थे हनमान जी 40 को इधर पकड़े 40 को इधर पकड़े पकड़ के उपर लाए महाभट बाप बाप चिला रहे हैं माटी मेरा गड़िये अधर बिल्कुल नहीं क्या करिएगा अनमान जी बोले को रोना आया था वेक्षिन लगाए हो तुम लोग कौनों डोज लगा है तुम लोग का आज पहिला डोज दुसरा डोज बूस्टर डोज सब दोज लागी तहलों को स्वामी जी कहते हैं रहे महाभट ताके संगा रहे म कि अलाट अमब बहुत के लाट इबाट अले के ना करिया करिया राक्षा गोरे-बोरे होने लगे अनमान जनी है भूमार के अनरा के लिए राक्षट लोगों साथ मेला था अपने भाग किया उपर इपानर रगड़ के मार देगा जल्दी नीचे आओ मेघनाद बेखा रहे हमारे सिपाहियों को करिया करिया सिपाहि गोरे गोरे हो गए मेघनाद नीचे आया अनमांगी राक्षतों को छोड़े मेघनाद के खोपड़ी पर एक मुक्का मारे सिर पर मुष्ट का बाध है एक मुष्ट का जये श्रीगा का हुआ हो बेहोस एक के मुक्का में बेहोस हो गया बेहोस होके गिरा वो स्वामी जी करते हैं मुठिका मारी छाहतर जाई जैसे मेगनाद बेहोस हुआ हनमान जी वहीं वो पेर था उस पर चड़ के देखने लगे काहें देख रहे हैं उठी तो दूसर का फिर मारे मेगनाद के मुर्शा गई धीरे से आँख खोल अरी बाप उपरे बई ठलबा अब बुझाईल बाबुजी का है कहनी हम मरी है जौन एगो मुका मरलव बेहोस का दलव दूसर का मारे मुई ये जाए माँ लड़ नहीं पाऊंगा इससे ब्रम्हास्त्र चलाओ निकाला ब्रम्हास्त्र आपको पता हो हनमान जी को बचपन में आशिरवाद मिला है किसी भी देवता के अस्त्र सस्त्र का हनमान जी पर प्रभाव पढ़ने वाला नहीं है ब्रम्हास्त्र तो ऐसे फेल होगा हनमान जी सोचे ब्रम्हास्त्र फेल हो जाएगा तो महिमा गिर जाएगी उसकी महिमा बचाने के लिए नाटक किये जैसे चलाया लगा नहीं तो स्वामी जी कहते हैं तेही देखा कपी गुर्चित भायों जैसे ब्रम्हास्त्र आया हनमान जी देखे अब बेहोस होने का नाटक करके गिर गए चासफा दवा करें घृटा नेघ्ग याँजनाण जी को देखा बोला वायन उठ पहार के नीचे है जैसे मेघनाज बूला कोई राक्षष डा नहीं रह श्राके पास हैं एक राक्षष वोला आज आपने कहा उठा के लिए चलो मान लिजे हम उठाने जाएं और उसी सब्सक्राइब